एक ऐसी शख्सियत जिसने 148 लोगों की हत्या करवा दी थी, अपने ही खून से 605 पन्नों की कुरान भी लिखवाई थी। क्या वह व्यक्ति इंसान था या हैवान? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, हम किसी और की नहीं बल्कि दो दशकों से अधिक समय तक रह चुके इराक के शासक सद्दाम हुसैन की बात कर रहे हैं। सद्दाम हुसैन का जन्म 28 अप्रैल 1937 को इराक के उत्तर में स्थित तिकरीत के एक गाँव में हुआ था। सद्दाम हुसैन ने बगदाद से कानून की पढ़ाई की थी। सद्दाम हुसैन इतने काबिल थे कि साल उन्नीस सौ सत्तावन में मात्र 20 साल की उम्र में बाथ पार्टी की सदस्यता हासिल कर ली थी। यह पार्टी अरब में राष्ट्रवाद का अभियान चला रही थी। यह अभियान आगे चलकर साल उन्नीस सौ बासठ में इराक में हुए सैन्य विद्रोह का कारण बना। सद्दाम हुसैन भी इस विद्रोह का हिस्सा थे। इस विद्रोह द्वारा ब्रिगेडियर अब्दुल करीम कासिम ने ब्रिटेन के समर्थन से चल रहा राजशाही परिवार को हटाकर सत्ता अपने कब्जे में कर ली। साल उन्नीस सौ अड़सठ में दोबारा फिर से विद्रोह शुरू हुआ और इस बार 31 वर्षीय सद्दाम हुसैन ने जनरल अहमद हसन अल बरक के साथ मिलकर इराक की सत्ता पर कब्जा कर लिया। साल उन्नीस में सद्दाम हुसैन ने खराब स्वास्थ्य के नाम पर जनरल बरक को इस्तीफा देने के लिए मजबूर कर दिया। जब बरक ने अपने पद से इस्तीफा दिया तो सद्दाम हुसैन ने खुद को इराक का पांचवां राष्ट्रपति घोषित कर दिया। राष्ट्रपति बनते ही सत्ता संभालने की ज़िम्मेदारी सद्दाम हुसैन के हाथों में आ गई थी। अपना पद संभालने के बाद सद्दाम ने अपने विरोधियों की हत्या करवानी शुरू कर दी। उन्होंने साल 1980 में नई इस्लामिक क्रांति के प्रभावों को कमज़ोर करने के लिए पश्चिमी ईरान की सीमाओं पर अपनी सेनाएँ भेज दी। सत्ता में आते ही सद्दाम अब एक एक करके अपनी सभी दुश्मनों को रास्ते से हटाने लग गया था। इसके बाद 1980 से 1988 तक ईरान के साथ इराक ने आठ सालों तक युद्ध लड़ा। इस युद्ध में लाखों निर्दोष लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। 1988 में आकर दोनों देशों के बीच युद्ध विराम हुआ। इसके बाद सद्दाम हुसैन को सभी लोग अरब का सबसे रसूखदार प्रमुख समझने लगे थे। सद्दाम लगातार अपने प्रभुत्व को बनाए रखने के लिए अपनी ताकत को और ज़्यादा बढ़ाने लग गया। सद्दाम ने लंबी दूरी की मिसाइलें, परमाणु हथियार, जैविक और रासायनिक हथियारों को विकसित करना शुरू कर दिया था। बात है साल उन्नीस सौ बयासी की। सद्दाम हुसैन के ऊपर एक आत्मघाती हमला किया गया। इस हमले का बदला लेने के लिए सद्दाम हुसैन ने शिया बहुल्य दुजैल गाँव के एक सौ अड़तालीस लोगों की हत्या करवा दी थी। मानवाधिकार उल्लंघन के ऐसे कई मामलों के बावजूद अमेरिका ने इस हमले में सद्दाम हुसैन का ही साथ दिया। दी गार्डियन की एक रिपोर्ट के मुताबिक 1990 के दशक में सद्दाम हुसैन ने अल्लाह के प्रति कृतज्ञता जताने के लिए दो सालों के दौरान अपना 27 लीटर खून देकर उसे स्याही के रूप में प्रयोग कराकर कुरान के सभी 114 अध्यायों को 605 पन्नों में लिखवाया था। ब्लड कुरान के नाम से चर्चित इस कुरान को बगदाद की एक मस्जिद में रखा गया था। सद्दाम की मौत के बाद इस कुरान के सार्वजनिक प्रदर्शन पर रोक लगा दी गई थी। साल 1990 में सद्दाम ने तेल के दामों को कम करने और नीचे गिराने के लिए कुवैत देश को दोषी ठहराया। इसके बाद सद्दाम हुसैन ने अपनी सेना को कुवैत पर हमला करने का आदेश दे दिया।
2 अगस्त 1990 को कुवैत पर कब्जा करने के लिए इराकी सेना चल पड़ी। मात्र छह घंटों में ही इराकी सेना ने कुवैत को अपने कब्जे में ले लिया। अमेरिका ने इराक को तुरंत कुवैत खाली करने के लिए कहा, लेकिन सद्दाम हुसैन ने अमेरिका की इस बात को नकारते हुए कुवैत को ईरान का 19वां प्रांत घोषित कर दिया। पहले ईरान और फिर कुवैत पर हासिल हुई जीत ने सद्दाम के मनोबल को और ज़्यादा बढ़ा दिया। अगले दिन यानी 3 अगस्त 1990 को इराक ने सऊदी अरब की सीमा पर अपनी सेना तैनात कर दी। इराकी सेना को कुवैत से निकालने के लिए अमेरिका की अगुवाई में 28 देशों का गठबंधन हुआ। इन सभी देशों ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में कुवैत की मुक्ति के लिए इराक के खिलाफ जंग शुरू कर दी। अमेरिका के हवाई हमलों के बाद इराक को काफ़ी नुकसान झेलना पड़ा और कुवैत से पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। इस संघर्ष के दौरान हजारों इराकी सैनिक मारे गए। इराक के कई तेल के कुओं में आग लगा दी गई, जिसकी वजह से इराक को भारी आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ा। खाड़ी युद्ध के बाद बगदाद में five star Al Rashid hotel बनाया गया। सद्दाम हुसैन के कहने पर होटल के मुख्य गेट के फर्श की टाइल पर उस समय के अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश की तस्वीर बनवाई गई। इस होटल में दुनिया के बड़े नेता आते थे और उन्हें बुश की तस्वीर को अपने जूतों से रौंदते हुए अंदर जाना पड़ता था। इस तस्वीर में अंग्रेजी और अरबी भाषा में बुश इज़ क्रिमिनल लिखा हुआ था। साल 2003 में इराक पर अमेरिकी सैनिकों के कब्जे के बाद इस तस्वीर को साल 2008 तक पूरी तरह हटा दिया गया। कुवैत पर कब्जा करने के कारण इराक पर कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए गए थे, जिसके कारण इराक की अर्थव्यवस्था और ज़्यादा खराब होने लगी थी। 21वीं सदी आते ही साल 2000 में जॉर्ज बुश की अमेरिका में सरकार बन गई थी। सरकार बनने के बाद उन्होंने सद्दाम हुसैन पर दबाव और ज़्यादा बढ़ा दिया था। अमेरिका और यूनाइटेड नेशन इराक को एक बड़ा खतरा बताने लगे। इसके बाद अमेरिका इराक में सत्ता परिवर्तन की बात करने लगा। इन सब के बाद 19 मार्च 2003 को अमेरिका ने इराक पर हमला कर दिया। अमेरिकी सेना ने इराक की राजधानी बगदाद को पूरी तरह अपने काबू में ले लिया। आखिरकार 9 अप्रैल 2003 को सद्दाम हुसैन की सरकार को गिरा दिया गया, लेकिन सद्दाम हुसैन तब भी पकड़ में नहीं आ सके। 13 दिसंबर 2003 को सद्दाम हुसैन को अमेरिकी सैनिकों द्वारा आखिरकार पकड़ ही लिया गया। वो तिकरित के एक घर में छिपे हुए थे। इसके बाद उन पर कई मुकदमे चलाए गए। दुजैल नरसंहार, जिसमें 148 लोगों की हत्या के मामले में 5 नवंबर 2006 को सद्दाम हुसैन को मौत की सजा सुनाई गई। 30 दिसंबर 2006 को सद्दाम हुसैन को बगदाद में फांसी पर लटका दिया गया। बताया जाता है कि जब सद्दाम हुसैन के मृत शरीर को ले जाया जा रहा था, तब इराक के लोग उस पर जूते फेंक रहे थे व उस पर थूक रहे थे। आज भी सद्दाम हुसैन को कुछ लोग फरिश्ता मानते हैं व कुछ लोग एक निर्दयी तानाशाह की तरह मानते हैं।